अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं रेशमा, मैं वेलकम करती हूं आपका Tammos Kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Bihari Style Chicken Curry। इतनी टेस्टी चिकन करी आपने कभी नहीं खाई होगी फ्रेंड्स। ना इसमें काजू, ना बादाम, ना टमाटर, ना दही, कोई चीज़ का इस्तेमाल नहीं होगा, फिर भी टेस्टी चिकन करी बनेगी। ट्राई ज़रूर करिए, पसंद आए तो लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल Tammos Kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलिए देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। हमने लिए हैं 700 ग्राम चिकन, इसमें डाले वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर, वन फोर टीस्पून नमक डालेंगे। अच्छे तरीके से हाथों से सारे चिकन के पीसेस में हम अच्छे तरीके से मिलाकर रख दिए हैं साइड में। हमने लिए हैं वन फोर कप सरसों का तेल, इसमें सरसों के तेल का ही इस्तेमाल करिएगा, बहुत टेस्टफुल बनती है फ्रेंड्स। दो हरी इलायची कूटे हैं और चार लौंग दरदरा सा कूट कर हम इसे डाल देंगे तेल में। तेल में डालकर तुरंत डाल दीजिए इसमें जो हमने हल्दी और नमक लगाकर चिकन को रखे थे उस चिकन को। फिर दो से तीन मिनट रुक जाइएगा। फिर इस पर हाई फ्लेम पे हम इसे फ्राई कर रहे हैं फ्रेंड्स। दो मिनट बाद मैं इसे पलटी कर रही हूँ। इस तरह से आप सारी चिकन को फ्लिप कर लीजिएगा। अच्छे तरीके से हम चिकन को दोनों साइड से फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा वक्त के लिए नहीं फ्राई करना है, ना ज़्यादा चिकन को हमें कड़क करने की ज़रूरत है। हम इसे हल्का सा फ्राई कर कर निकाल रहे हैं। हमने इसे टोटल पाँच से छः मिनट फ्राई किए हैं और अब चिकन को निकाल लिए हैं। चिकन फ्राई किया हुआ तेल थोड़ा बच गया था, उसमें हमने और तेल ऐड किए हैं। अब लिए हैं चार सूखी मिर्ची, दो बड़ी इलायची। बड़ी इलायची को हमने थोड़ा सा कूट लिए थे, यानी कि इसको इलायची को थोड़ा सा खोल लेना है फ्रेंड्स। हमने दोनों इलायची को खोल लिए हैं। एक लेंगे स्टार फूल, थोड़ा सा छोटा है स्टार फूल, और छः से सात हमने लौंग लिए हैं, दस से बारह काली मिर्चें, वन टीस्पून ज़ीरा लेंगे और दो लहसुन की गांठ लेंगे और एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा लेंगे। लहसुन की गांठ हम मीडियम साइज़ की लिए हैं फ्रेंड्स। अब सारे मसाले हम डाल देंगे तेल में लहसुन के साथ में। अब हम सारे मसालों को थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। हमारे मसाले थोड़े से क्रैकर हो जाए तो हम इसमें डाल देंगे प्याज। प्याज लिए हैं हमने पाँच छोटी साइज़ की पाँच प्याज लिए हैं। अगर मीडियम साइज़ की है तो चार प्याज लीजिएगा। अच्छे तरीके से प्याज डालकर हमने इसे मिक्स कर लिए हैं फ्रेंड्स। प्याज को हमने खड़े में स्लाइस में कट किए हैं, पतली पतली स्लाइस कट करी हूँ मैं। अच्छे तरीके से हमने प्याज को मसालों में भून लिए हैं फ्रेंड्स एक मिनट के लिए। अब इसमें हम डाल देंगे लहसुन की कलियां। Bihari Chicken curry में लहसुन थोड़ा सा ज़्यादा जाता है फ्रेंड्स। हमने लहसुन की दो गांठ लेकर छील लिए हैं। ये तीस से चालीस लहसुन की कलियां हैं, छोटी बड़ी लहसुन की कलियां हमने इसमें डाल दिए हैं। अच्छे तरीके से मिक्स किए हैं। प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे पाउडर वाले कुछ मसाले। फ्रेंड्स देखिए इस तरह से प्याज का कलर चेंज हो जाएगा, तब इसमें आपको पाउडर वाले मसाले ऐड करना है। अब इसमें मैं एक तेज़पत्ता पहले डाल देती हूँ तोड़कर। एक तेज़ पत्ते को हमने तोड़कर डाल दिए हैं। One and half table spoon हम डालेंगे धनिया powder, Kashmiri red chilli powder half teaspoon डालेंगे, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे, one and half table spoon हम डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, तीखी लाल मिर्च का पाउडर डाली हूँ। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं फ्रेंड्स। अच्छे तरीके से हम मसालों को भूनेंगे दो मिनट लो फ्लेम पे। अगर आपका जो भी कढ़ाई हो चाहे तपेली हो ज़्यादा गर्म हो तो फ्लेम को बंद कर दीजिएगा, वरना मसाले जल जाएंगे। हमने फ्लेम को अभी बंद रखे हैं फ्रेंड्स। इसमें हम डाल रहे हैं अदरक, डेढ़ इंच का अदरक का टुकड़ा हम ग्रेट कर कर डाल रहे हैं फ्रेंड्स। ये चिकन करी बैचलर्स के लिए भी है फ्रेंड्स। बहुत ही सिंपल तरीके से, ना इसमें कूटना ना काटना है फ्रेंड्स। हल्के हल्के हमने मसाले काट कर इसमें डाल दिए हैं। हमने कोई चीज़ मसाले पीसे नहीं है और ना ज़्यादा कुछ मसाले डालने हैं।
बैचलर्स भी इसे आसानी से बना सकते हैं। हमने लिए हैं तीन हरी मिर्च, इसे हमने काट कर डाल दिए हैं। अगर आपके पास कूटने वाला है तो इसमें कूट कर डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर काट कर डाल रही हूँ। अच्छे तरीके से हमने हरी मिर्च डालकर डेढ़ मिनट के लिए फिर भून लिए मसाले। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, यानी कि आधा कप जितना पानी डालेंगे और हम ये प्याज को पकने के लिए ढक्कन कवर कर कर रख देंगे। हम ढक्कन कवर कर कर पकाएंगे तो प्याज जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी फ्रेंड्स, इसलिए हम इसमें ढक्कन कवर कर कर पकाएंगे। नमक डालेंगे हमने हाफ टी स्पून। प्याज को गलाने के लिए हमने नमक का इस्तेमाल किए हैं। अच्छे तरीके से नमक डालकर मिक्स किए हैं और आप देख सकते हैं पहले ही हमारी प्याज काफ़ी सॉफ्ट लग रही है। अब हमने ढक्कन कवर किए हैं पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट बाद हम ढक्कन हटा देंगे और इसे देख लेते हैं एक बार। देखिए माशाल्लाह काफ़ी सॉफ्ट हो गई है हमारी प्याज। अब हम प्याज को किस तरह से सॉफ्ट करेंगे मैं आपको बता देती हूँ। देखिए इस तरह से हमें दबाते रहना है फ्रेंड। जो लहसुन की कली है वो भी अच्छे तरीके से पकी है, उसे भी सॉफ्ट कर लेना है चम्मच से और प्याज को भी रगड़ लेना है, क्योंकि बैचलर्स जब बनाते हैं उनके पास ना ही मिक्सर होता है, ना ही कूटने वाला खलबत्ता होता है, सिलपट्टा होता है। तो ये रेसिपी बैचलर्स के लिए है फ्रेंड्स। अब हम इसमें डाल देंगे चिकन फ्राई किया हुआ। हमने सारी जो मसाले थे उसे अच्छे तरीके से चम्मच से सॉफ्ट कर लिए हैं। अब हमने इसमें फ्राई किया हुआ चिकन डाले हैं। चिकन को फ्राई करते समय ज़्यादा फ्राई नहीं करना है फ्रेंड्स, इसे तीन से चार, चार से पाँच मिनट का ही वक्त फ्राई करना है। हाई फ्लेम पे फ्राई करिएगा, अगर लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो चिकन जूस रिलीज़ करता है और फिर टूटने लगता है फ्रेंड्स, इसलिए हमें इसे हाई फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। और इसे बनाने के लिए राई के तेल का ही इस्तेमाल करिए। हमने चिकन डालकर ढक्कन कवर कर कर तीन मिनट पका लिए थे। अब एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं और मिक्स कर लेते हैं अच्छे तरीके से। अब इसमें पानी डालेंगे, एक से डेढ़ गिलास जितना हम डाले हैं, एक गिलास बड़े गिलास से एक गिलास पानी डाले हैं। अब हम इसे ढक्कन कवर कर कर दस मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे फ्रेंड्स। और बीच बीच में हम इसे चम्मच चलाते हुए पकाएंगे। ढक्कन खोलकर बीच में आप चेक कर सकते हैं। नमक हमने टेस्ट किए, नमक हमने थोड़ा सा ऐड किए हैं। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करिए। इसमें हमने डाले चिकन मसाला हाफ टी स्पून। आपके पास चिकन मसाला नहीं है तो गरम मसाला डाल दीजिए, चाहे मटन मसाला डाल दीजिए, कोई भी मसाला आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब हमने इसे ढक्कन कवर कर कर रख दिए हैं पकने के लिए। दस मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे खोल लेते हैं फ्रेंड्स। धीमी आंच पे रखिएगा। और माशाल्लाह देखिए कितनी अच्छी तरी आई है हमारी चिकन करी पे। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी हरी धनिया कटी हुई। धनिया डालकर हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। फिर इस पर हम ढक्कन कवर नहीं करेंगे। अब अब हम इसे खुले में पकाएंगे फ्रेंड्स। इसे हमने पाँच मिनट और पका लिए हैं फ्रेंड्स। खुला ढक्कन खोलकर हमने इसे पाँच मिनट पका लिए हैं। अब हम इसे सर्व कर देते हैं फ्रेंड्स। इसे रोटी के साथ में खाइए चाहे चपाती के साथ में खाइए, बहुत ही टेस्टफुल है, ट्राई ज़रूर करिए। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में।